बुलिये सद्गुर्देव की जय साहे ने संद्धे है, बहुत बड़ा रहस्य है। कभी-कभी कुछ लोग सर्वण भक्ति का भी खंडन करते हैं, ठीक है, मैं कह रहा हूं, वो प्लेवे हैं, और कहीं-कहीं कुछ लोग आपक्ष करते हैं, ये रहस्य से जल्दी कोई समझ नहीं पाएगा। क्योंकि पांचों तक तुम्हें भी एक शक्ति है, पर ये इनका स्वरूप भी लूम हो जाता है, इनका स्वरूप बदल जाता है। स्वरूप तो बदलता हैं, कैसे देखिए, जल्द हैं, जब अगनी के संपर्प को पाता हैं तो वाश्प बन गया, देखा, स्वरूप बदल गया, दा तो नहीं बदला, और जब यही जल्द, माइनस निगरी पर पहुचता है जाकर, बरब बन जाता है, बरब ठूशती, जल्द नशने हुआ, रुपांत्रन हो गया, इस तरह यह सभी तब तबी रुपांत्रे थोपते होते, जाकर उस सत्य में ले होते हैं, आपको ध्यान होगा, कई बार मैंने, ब्लेक होल का भी उल्लेक किया है, आप विचार करें, दाउनव बना ब्लेक होल, हर सेकिंड निगल रहा है, पृथि जैसे इग्र है, इसमें गुरुत आक्रशान और खीष्णी की ताकत कहां सभी हो, हाल में मिले ब्लेक होल से पांसो गुना बड़ा, इस वर्ष विशेश प्रकार के तारों की खोश के दोरान ये ब्लेक होल पाया गया है, इसी साल शोट करता हूने हमारी ग्लेक्सी में सेजिटेरियम ए नामक ब्लेक होन की खोश किये थी लेकिन ये सेजिटेरियस ए पांसो गुना अधिक विशाल है आप देखके पहन में ताकत नहीं है अगनी में एक उर्जा नहीं है जल में एक उर्जा है पृति में तमाम उर्जाएं भरी पड़िया यही यजुर्वेद भी कह रहा है वह सत्ता ने अपने आपको सरगुण में किया अरथार्थ यह पांच इलिमेंट भी रुपांतरित हो जाते हैं इनको संचालन एक शक्ति करती हैं इसलिए धर्ब में कहते हैं भाई पवन देव अगनी देव के आंत्रक्षादेवता आहतियों में बहुते हैं आंत्रक्ष देवाए नमांस वाहा तो क्या मैं इसको इस्तापित कर रहा हूं ये एक साकार स्वरूप पर जो परिवर्थित होता है जो अपने स्वरूप को बदलता है वो निति नहीं होता इसलिए ब्लेक वोल तक जाकर के निराकार है वो ही वो क्या कर देता है वो समझता है ग्रहों की उर्जा वो अपने में नहित कर लेता है समाहित कर लेता है अपने में समाहित करने के बाद उनके स्वरूप को नश्ट करता है उर्जा उनकी खीज लेता है वो उनकी उर्जा अपने में ले लेता है लेकिन जो परंपुर यानि यहां तक निराकार भी एक तत्त है मैंने इस बात का कई बार उले किया है साहिब ने वारी में कहा शुन्य में रच्चो संसारा शुन्य का खेलने सारा तो ठेलुआ लोग थोड़ा मेरा खंडन करने के लिए तरह तरह की बात करते हैं छोड़िये खैर आखिर यानि इन सबी तत्मों का सुरूप बदल लियता है जाकर निराकार में समाता है ये सुरूप आंधरन हो गया खत्म उर्जन नहीं हुई यही महाप्रलय के वरतांत में वेदू में भी है रिगवेद तो सर्जन और महाप्रलय का वरतांत बताता है कि पृथी जल में समा गई देखो समा गई जल में गुलन शीलता है इसलिए पृथी को अपने में समा दिया और पृथी में ने अगनी ने जल को अपने में शोशि क्रिट हो जाता है अब देंगो वाष्विक्रित हो गया वाष्ट के अधिक बहतरा बढ़ी उसने क्या किया अग्नी तत्व को एंड कर दिया इसलिए सुर्यवी गैसिज है अच्छा है वैग्यानिक लोग काफी रहे से दे रहे हैं वैग्यानिक लोग इमानदार हैं वो रहे से दे रहे और वायू को आकाष अपने में विलूम करता है यानि वायू के सृरूप को खत्म करता है, वो उरजा अपने में खेच लेता है, इस तरह आकाश को शुन्य अपने में समाहित करती है, वो ही निराकार शुन्य निरंजन कहता है, वो निराकार है, लेकिन ये वो भी शुन्यभी अपना सुरूप बदल देगी इसलिए वेदों में एक उनलिक भी है महा पढ़ने में 33 कोटी देवता ब्रह्मा में ले हो जाते हैं निरंजन में ले हो जाते हैं भेद पड़ा हैं भूज में और भेद कुछ ना है लेकिन वो इलिमेंट ऐसा है जो परिवर्तित नहीं होता है अपनी जगह है उसका स्वरूप निश्ट नहीं होता सत्यसोई जो विंशे नहीं जिसका कभी भी विनाश्ट नहीं है सीदी सी बात यह हुई कि हमारे वेद भी कह रहे हैं कि तेतीस कूट देवता भी महाप्रले के दोरान ब्रह्म में लीन हो दीन हो गए शिष्ट भाशा है लीन होना धर्मदास कह रहे हैं कि यह पांचों तक्त्त और निरंजन अगर आप कह रहे हैं यह सब परिवर्तित होते हैं उसके स्वरूप को अपनी पावर से खत्म कर देता है जैसे कलेगीर बरतन को पहले आगस में गरम करता है फिर क्या करता है उसके पास एक लकड़ी की हथोड़ी बरतन के अंदर जो डेंटिंग है उसको निकल देता है तब उसके लिए कर देता है बरतन चमकता है इस तरह निराकार तक सभी ले हो जाते हैं वेद यूं कह रहा है सभी उसमें समाहित होते हैं कुछ नहीं रहता है बाकि रिग वेद भी महाप्रले का बरतान बताता है आगे क्या बोल रहा है पता है साहब एक बात बोल रहा है इस पर थोड़ा चिंतन करें को कहे वेद जूठा वो जूठा जो वेद ने विचारा है कह रहे हैं वो जूठा है जो वेद पर विचारने के वेद कहें मैं आगे कह रहा है नईती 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 लेकिन वो अपने सुरुक को कभी नहीं खोता वो इसलिए सत्य सोही जो बिंशेन आई नानक देव जी ने भी इस बाणी को बहुत अच्छे लंकार से इंगित किया आदी सच जुगादी सच हैं भी सच नानक होसी भी सच वो अपने सवरुख पुड़ तो धरंदास के यही एक सवाल पूछते हैं कैसे सम्रत पुरुष्ट हंस केहन कारण ते पाईये कैसे कटे काल की फंस बड़ा यूनिक सवाद एक ही एक ही दोहे में उन्होंने सब पूछ लिया कि वो सम्रत पुरुष्ट कैसा है उसी को संक्तों ने सद्पुरुष्ट परंपुरुष्ट का दिका कैसे हैं सबहंस और आत्मा कैसी है केहन करनी त पाईये कैसे कटे काल की फंस मैंने अभी तब किसी का महात्मा लेकर नाम लेकर महात्मा खा पोटो रख करके और उसकी आलुचना नहीं किया है लेकिन कुछ ठेलुआ लोग एक गलत गोश्टियां भी कर रहे हैं यह अपराद है कहें कभी सुनो धर्मदाशा अलप बदीगट माय निवासा अब धर्मदाश जी एक बात कह रहे हैं साहिब कह रहे हैं धर्मदाश सुनो सत्य लोग है अधर अनुपा, सत्य लोग अधर अनुपम है, ता में 27 दीप, सत्य शब्द का टेका दीना अगम पौमी धर्ती को कह रहे हैं, रच तिन लीना, सत्य है, इस दियों से सत्य लोग कह रहे हैं, सत्य, क्यों? वो सत्य लोग सत्य पुरुष गहाया, आप समझेगा, सत्य लोग सत्य पुरुष गहाया, पहुं प्रीप है मद्य सिंगासन, कर्प्रीप आसन, संतन कुवासन, अभीकत भूशन, क्या वहां पर बड़े संदर अलंकार से साहिब समझा रहे हैं, क्या वहां पर भूशन वस्त रहे हैं क्या, जब वस्त रहे हैं तो पर दातु भी हो, आभूशन है क्या, कोई आभूशन नहीं है, क्योंकि हम इस पृथि पर रहे हैं, हमें वहां का वर्तान वो अकहलोग हैं, कहां नहीं जा सकता हैं, समझाने के निमत परमान देना पर रहे हैं, परमान हम पंचबोतिक तक्त्तों का समझते हैं, क्योंकि हम इस पृथि पर रहते हैं, इसलिए हमें इनके दोरा परमान दिया जा सकता है, अविगत अहारा अविगत अहार का क्या मतलब है विगत कहते हैं जो दिख रहा है अहार भी ऐसा है जिसकी उत्मा नहीं दे सकते हैं इसलिए अनुपम कहा अच्छी व्याक्या देने के बाद कपीर साथ एक शब्द में समेट रहे हैं यह चीज़ जो पहुचा जो पहुचा जाने का वाही कहन सुनन ते नहारा है अबदू बेगम देश हमारा वेद किते पार नहीं पावत कहन सुनन से नहारा है आगे कह रहे है कि वो अभी कहता है उसकी विशे में अक्का है नहीं कह सकते पर अलंकार से समझाने की कोशिश की है कमल सो रूप भूम है भाई भूमी कमल रूप है भूमी है तो क्या तता है नहीं हम इस बृति पर रह रहे हैं ना तो हमें यह नेचर हमारे अंदर यह बिट है आप देखो आप नीन में भी क्या देखते हैं जो चिंतन आपका जागरी तवस्ता में हुआ है वही चीज आप सो अपने देख रहे हैं कहां की उपमा देहों बताईए उपमा कहते हैं उधारन को बोला ही धन्दास संसार में ऐसी कोई चीज नहीं है जिसका उधारन देकर तुमें समझाओं जगत में ऐसा कोई पजारत नहीं है आभा चंदर सूर नहीं पावे मुल्चु के शिश नवाए एक जगे साहिब कह रहे है अर्बन सूर उधार जो ही अर्बों एते ही बन चंदर रखोई हैं पुरुष रोम सम एक नहोई आप अब सोचे ना पूरे बर्मान को एक सूर प्रकाशित करता है कह रहे हैं अगर अर्बों सूर भी उत्मन हो जाए रोम की उत्मन नहीं दे सकते हैं अनुपमें कलान एक सुक्सदा होई वह सुप्धियां लहन होई तहां आवा गमन नहोई तहां के गए बहुर नहावे ऐसा देश्यमार उत्पत पढ़ना है कि वर्तांत के बाद यह भी लिखाए जब पुनर्द पुनेश्रिष्टी का सर्जन होता है तो सब को फिर आना पड़ता है फिर सब को आना पड़ता है मैंने एक बात आप से पहले भी कही है कि साहिब ने कभी जूट नहीं बोला उनकी वानी से एक बात सुपष्ट होती है वो तो साप साप कह रहा है ना साच बराबर तप नहीं जूट बराबर पाप जाके हिर्द है साच है वाके हिर्द है आप तो जूट कैसे बोलेंगे वो जूट नहीं बोलते है इसलिए उस सत्ता को अनुपम भी कह दिया साहिब ने मैंने ये उलेक पहले भी किया ये उलेक पहले भी किया है मैं सिद्ध करूँगा साहिब परम चेतन पुरुष है उनकी तुलना नहीं है कहते हैं काशी में गोरक नाद के परताब के करण वेशनों लोग डरते थे जब वो आने वाला होता था तो वेशनों रूप नहीं बनाते थे कि माथे पर टी काने लगाते थे माला नहीं वह माला तोड देता था माथे का पीका एंशा का यह अब सी तफिकना अब साहिग क्या के बहुत की यह नहीं कर दो गोरक नाथ के डर्के मारे वेरागी नहीं फेस संभांत थे मेरागी प्रशुन नहीं बनाते थे तब कबीर आग्यान सारा वैशनों सकर स्वरूप सवा रहा है लेकिन साहिम ने अपना पूरा वैशनों स्वरूप मनाया săो सुध गोरग्नाज जो पाया काश Wendy शींग्र श्री शेद्य याणि इतना प्रताप था गोरग नाज जी इतनी शक्तियं थि आप रामानांद को खबर पठाई चर्चा करो मेरे संगाई आपका वही मेरे साथ आकर चर्चा करो रामानांद की पहली पौरी सत्यकबीर बैठे थे ठोरी पहली पौरी पर साहिब बैठे थे कहें कभी सुन गोरक ना था चर्चा करो हमारे साथ वुला भाई प्रतम करो चर्चा संग मेरे पीछे मेरे गुर्प को टेरे पहले मुझ से निपड़ लो बालक रूप कभीर नियारी तब गोरक तेह वचन उचारी उस समय साथ बालक रूप में थे कभ के वैरागी कभीर जी कभ के भै वैरागी कह रहे तुम कभ के वैरागी बने हो बच्चा देकर हमने कह रहे हैं दूद वाले दानत है क्या ऐसा ही ब्यंग कर दिया अब कभीर साब क्या बोलने है नाद जी हम सब जब से भै वैरागी मेरी आदी अन्तसद लागी धुन्दू का और आदी को मेला नहीं गुरू नहीं चेहला कह रहे तब कोई गुरू नहीं था कभी कोई चेहला नहीं था जब का तो हम योग उपासा तब का फिरू अकेला आगे क्या कर रहे हैं आप विचार के जगा धर्ती नहीं जदकी टोपी दीना ब्रमा नहीं जदका ठीका तिरदेव भी नहीं थे शिव शंकर से योगी नहीं जदका जोली सिक्षिक का शिव आदि भी नहीं थे जापर की हम करीब आवडी तिरेता को हम धंडा सत्युक मेरी फ्रे दुहाई कल्युक फिरो नोखंडा गुर के वचन साथ की संगत अजर अमर घर पाया कहे कभी सुनो गोरक जब हम तत्त लख आया जो बूझे वो बामरा जो बूझे वो बामरा क्या हमर हमारी जो पूशे वो बामरा है जो मेरी उमर पूशे आखा असंखय यूग पढ़ रहे गई तब के ब्रह्मशारी असंखय यूग अगर आपने रामयान का अधन किया हैं तो देखी कई पढ़ रहे हैं कांग वुशन जी ने देखी थी उसके पास कला थी जब पती पर जल जल हो जाता था वो जल का रूप बन जाते हैं जब पती को सूर्य नजदिका कर शोशित करता था तो वो अगनी रूप भी बन जाते हैं जब अगनी को वायू बुझाने की कोशिस करते थी वो खुद वायू बन जाते थी जब वायू को आकाश वलों करता था घंश को जब आकाश को शुन्य अ différentes जब आकाश को शुन्य अपने मे नहेत करती वह शुन्य रुप हो जाते यह सम्वाद रामायन में भी है तो साहिब करें असंक्यों यूग पढ़ रहे भई तब कहुं प्रम्प्राइब और इसका प्रमाण साहिब की वानी में मिल रहे हैं चदरिया जीनी रहे जीनी में साहब कह रहे हैं एक कभीर जतन से लीनी ज्योंकितियों धर्दी नी चदरिया आगे क्या कह रहे हैं सुनना कोटी निरंजन हो गए पर लोग सिधारी करोडों निरंजन मेरे आगे हो गए हम तो सदा महभूब हैं सुहम ब्रह्म चारी दस कोटी ब्रह्मा भै नो कोटी कनहिया साथ कोटी शम्भू भै मौरी एक बल एक बल समय का मुल्यांकन अब लोग कह रहे हैं काल समय काल हैं इसको काल भी कहते हैं ज्यान से सुने हैं समय का मौल्यांकन किस से करते हैं किरियाओं से मुझे अभी बैठे किसी से भी पूछेंगे बता देगा अंदार से कहेगा आपको 20-25 मिनट हुए हैं मेरी बातों से ही आंकलन किया गया यानि जहां शुने हैं महां समय का अभा हो जाता है जहां किया नहीं है महां समय का अभा हो जाता है आदमी अगर चलता जा रहा है तो वो यह जान जाता है कितनी देर में जी चल तो इसका मुल्यांकन किस से किया उसने किया से किया समय का मुल्यांकन क्रियाओं से होता है चाहे मों क्रिया वैचारिक हो चाहे फिजिकल हो चाहे चलना हो चाहे बोलना हो चाहे उठना हो चाहे खड़े होना है जहां क्रिया इंताति है समय का अभा हो जाता है इसलिए इसे काल कहते है देवतन की गिंती नहीं क्या श्रिष्ट बिचारी नहीं बूरा नहीं बालक नहीं भाट बिखारी कहे कभी सुनो हो गोरक यह उमर हमारी अब यहां साहिब गोरक नाज जी को कह रहे है अब कल्कुलेशन करो क्योंकि मैं तो कभी देवास हमारा काल अकाल नपावे पारा काल अकाल नपावे पारा अब अधू अविगत से चलाया अविगत जो विगत नहीं है कोई भेद मरम नपाया ना मेरो जन्म न गर्ब बसे रा बालक कोई दिख लाया अब आप विचार करें क्या कहरें ना मेरो जन्म न गर्ब बसे रा बालक कोई दिख लाया कहरें मेरा जन्म नहीं हुआ काशी नगर जंगल विच देरा तहां जुलाहा पाया मात पता मेरे कुछ नाई ना मेरी ग्रही दासी माता पता मेरे नहीं है ना ग्रही पत्नी ना कोई दासी है लोगों ने क्या-क्या कहानिया बनाई जुलहा का सुतान कहाया जगत करे हैं हासी धर नहीं मेरे गगन कशनाईं सुजगा मपारा सत्य सरूपी नाम साहिब का सुई नाम हमारा जोती सरूपी अलग निरंजन सोजपे नाम हमारा अभी यहां क्या करें जोती सरूपी अलग निरंजन सोजपे नाम हमारा हाड़ शाम लोहु नहीं मोरे हो सत्नाम उपासी मेरे हाड़ शाम लोहु अगर नहीं है इसलिए जब शरीर साहिब ने छोड़ा मगहर में तो मांस, अस्तियान, लोथड़े कुछ नहीं मिला था तारन तरन अभे पद्दाता कहे कभी रम नाशे अब यहां गुरत नाजी को यह साहिब बोल रहे है ना हमने मात पिता है ना ग्रही नादासी इस तरह साहिब ने उस देश की व्याक्या बड़े सुन्दर तरीकों से की है यह सब कपूल कल्पित बाते नहीं है यह अथारत में यह सब कपूल कल्पित नहीं है लेकिन क्या करें लोगों ने अपने हिसाब से व्याक्या हैं दिया है जिसको जो आया उसने वो बोल दिया, मुग इसका कौन पकड़े, अभी भी आप देखो, दुनिया में ये सब चीजें चलती है, यहां मैं ये कहना चाह रहा हूँ, कि साहिब भाणी में एक बात साहिब बोल रहे हैं, संतो अभीगत से चल आया, कोई भीद मरम न पाया, इस तरह कालंतर से इंसान, श्रिष्ट्रा के बारे में भिरमत है, हल्का गरुआ जाय न बोली, रूप सरूप जाय नहीं बोली, हल्का गरुआ जाय न तोली, जो पहुचा जानेगा वाही कहन सुनन से जारा है, अबदू, बेगम देश हमार है, आगे कहा है, चुकर जलक वरनी नहीं जाई, कोटिन वार शशी वरन न जाई, एते से सद्गुर्फ फर्माई, मनश रूप है, लोक है, अबिगत रूप है, लोक हमारा, करनी भेद कहो निर्वारा, कह रहे हैं, मेरा अबिगत रूप है, मैं माता पिता के पेट से नहीं है, ऐसी शक्षियत और कोई संसान में नहीं है, आप देखो न, जो बिजनिस कर रहे हैं, अपनी चीज की उत्माग कितनी मुची उची बोलते हैं, वो बिजनिस में हैं, उनको टेक्निक है, अपनी चीज को इस्तापित करने के लिए, वो तरह तरह की बाते करते हैं, आपको एक सूष्णम भी इसमें देना चाहता हूँ, मैंने बैंगलोर का प्रोग्राम केंसिल कर दिया, किसी कारण से, मैं सप्रिमेंटरी फिर दे दूँगा, वजय आप सुने, कल सुबह मैं यहां से निकलूँगा, आठ बजे, दिल्ली की फ्लाइट लूँगा, ग्यारा बजे दिल्ली पहुचूँगा, दिल्ली की फ्लाइट लूँगा, कुछ रुक कर वही, चार बजे के आस पास पर पहुचूँगा, फिर मैं वहां प्रोग्राम देने जाम आँगा, वहाँ प्रोग्राम देने के बाद सुबह फिर मैं फ्लाइट पक्नूगा नो बच कर कुछ मिनिट पर वो पहुचेगी वहां करीब ग्यारा बच कर कुछ मिनिट पर एयरपूर्ट से आश्रम का रास्ता सवागंड देखा है यानि साड़े बारा पहुचेगा वहां से फिर मेरी नेक्स प्लाइट जो है वो पांच बज़े के आसपास है तो मेरे पास समय सरफ देट गंटा बच रहा है इससे रायपर का प्रोग्राम डिश्टर्ग हो जाएगा फिर क्या है वहां से मैं बैंगलूरू पहुचूंगा साड़े आठ बज़े और सुबह फिर भगम भगी होगी साड़े आठ से ग्यारा बज़े सत्संग देना है लोग पहुच भी नहीं पाएंगे वहां रायने की ववस्ता भी नहीं है वहां से फिर में दिल्ली आकर अमर सर रहना था तो यह बहुत हैट्रिक हो गया बाद में मुझे लोगों ने राय दी कि गुरू जी बैंगलोर का प्रोग्राम अभी रोकें थोड़ा फिर सप्रिमेंटरी आप दे देना बैंगलोर का प्रोग्राम मैंने का ठीक है नहीं तो तो तीनों प्रोग्राम डिस्टर्ब हो रहे थे इसलिए मैं मापी चाहता हूँ बैंगलोर के लिए मैं अप्यूक्त ताइम देखकर अलग प्रोग्राम दोंगा क्योंकि यहां से बैंगलूर के लिए जम्मू से डारिक्ट फ्लाइट भी हैं तो कोई और समय निकाल कर मैं वहां पहुँच जाओंगा छमा चाहता हूं समय हो रहा है कल मैं पुने हाज रूँगा लेकिन एक बात नहीं बुलना है सुम्रण नहीं बुलना यह हमारे अंदर से आवरण हटा देता है सुम्रण से हिर्दे प्रकाशे दुर्मत भाजे पातक नाशे थोड़ा सुम्रण बहुत सुख जो कर जाने कोई सूतने लगे बिलामना सहज जाती सुख होए आप विचार करना थोड़ा सा जैसे आप काया की शुद्धी करते हैं इसलिए सुम्रण आपके अंतर करन की शु झाल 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 समकशना साई